गाइज यह जो पिल ऑफ मास्क है ना इसने मेरे सारे ब्लैकेट्स और वाइट्स को रिमू किया है मेरे फेस के उपर जितने में सारे अन्वांटेड है थे चोटे चोटे बाल थे ना उसे भी बहुत अच्छे तरह से निकाला है गाइज मैं आपको इसलिए दिखा रही हूं क क्योंकि आपको भी पता लगे कि यह जो कॉफी पिल ऑफ मास्क यह 100% वोक करता है 100% अपके फेस के ओपर जितने सारे ब्लैकेट्स और वाइट्स ते अन्वांटेड है तो उसे भी रिमू करने में हेल्प करता है तो उसे भी रिमू करने में हैं हुआ है आज मैं आपके प्लस यह आपके फेश को भी निकालेगा लाइक बहुत सारे लोग के इस एल्या पे अपर लिप्स के ओपर फेश के ओपर भी बहुत सारी बाल होते तो उसे अगर आपको इंस्तंटी निकालना है तो इस पिल आप मास्क को आप ज़रो ट्राइक करना आपको अच्छा रिज इस पिल आप मास्क को आपको डेफिनिटली एंट परसंट इंस्तं ग्लोइंग रिजर्ट तो चलिए स्राट करते इस वीडियो को सबसे पहले आप देख लिए इस पिलोग मास्क को कैसे बनाना है देन उसके बाद में आपको अप्लाइगा के लिखाऊंगे और इसका रिज इस पिलोग मास्क को बनाने के लिए हमें चाहिए कोफी यदग को दो रिए का झायए कर्क्します किसे भी स्टोर में गणी सकते हो इसके पाइब हमें चाहिए धोरंडें का तो के अटिय। Insert leetz in one-day आपको अमांण बोल को सकता है किसे बा maior को एक ऊचिते हाँ तो ऑना है के टीम पूरा पीलॉफ मास्क का पाउच है वो आड़ करना है यह भी आपको टूटी स्पून के आराउंड लग जाएगा तो इस पाउच में टूटी स्पून पीलॉफ मास्क होता है दूरों को हम एड़ कर लेंगे इसके बाद अच्छी तरह से मिक्स करना है थोड़े से यहां पर लंस जमाओंगे तो आपको अच्छी तरह से फेटने के बाद यह इस तरह से इसकी कंसिस्टंसी बन जाती है आप देख सकते हैं यह आप यह अच्छी तरह से हो गया है अब एप是我 पले ग top के चांट मनक्ताश को आपलय का रह रही हूँ है अपने ह हाथ के हैंड की हेल्प से में अपने फेस्की तरह बहलं ही है आप देख सकते हैं आप ए अप्ले पूरे फेस्की तरह आपको अपलाआ करना है आंड थोड़ी सी थिक आपको अपलाइ करनी बिखिंग कोफी पिलॉप मास्क यह बहुत यह अच्छा तरह से वाक करता है हमारे फेस के ऊपर हमारे ब्लैकेट्स और वाइट्स को रिमू करता है यान की डीपली क्लीन करेगा अगर आपके फेस के ऊपर एक्सेस हेर है यान चो अन्वांटेड है चोटे-चोटे बाल होते है अगर कोफी में कैफीन एंटी ऑक्सेदम प्रॉप करता है हमारे स्किन इसे वी के डाग धबिन तो उसे भी रिमू करता है हमारे पिग्मेंटेशन को भी हटाती है अगर आपके तो इसे बीवन करने में बड़ेगा अब आपके सिकन आपके इसे ट्राय होने के लिग देना है आप अब अपको इसे रीमू करना है रीमू कैसे सब्सक्राइब नीचे से उपर आपको लेके जाना है अप देख सकते हैं यहां पर मैं किस दर्शे दिखा रही हूँ इसी तरह से आपको इस पेलोप मास्क को करना है इसे नीचे से अगर आप उपर लिजाते हो न तो यह हमारे जो blackheads and whiteheads उसे भी अच्छी तरह से निकालता है हमारे जो excess hair न फेस के उपर unwanted hair तो उसे भी remove करने में काफी help करते है आपको इसी तरह से नीचे से उपर की और आपका peel of mask remove करना है अगर आप उपर से नीचे की और अपना पिलोफ मास रिमूँ करते हो तो आपके फेस के उपर जितने में सारे ब्लाक एट्स हो गए वाइट्स हो गए अन्वांटेड हेर हो गए डेट सेल्स हो गई वो अच्छी तरह से रिमूँ नहीं होती वो थोड़ी थोड़ी ना फेस के साथ को दर दोगा ऐग्याज इसे तरह से आपको इन पिलोफ मास को डूल गारना है आप यहां पे देख सकते हुआ है तुकडे हो गए इस पिलो मास के अच्छी तरह से यह पूरा मास नहीं रिमो हो गया है आप देख सकते यह आप पे तो इसी तरह से यह निकलता है इसके बाद आप देख सकते हैं मेरे फेस के उपर कितना इंस्टन ग्लोइंग रिजल्ट आया है जितने भी सारे दाग धबेते हुगो रिमो हो गए है यानि कि बलर हो गए है और ब्लैकेट्स और वाइट्स पी रिमो हो गए मैंने अपने फेस को अच्छी तरह से बचाए थंडे पानी के साथ तोवल के लिपसे में अच्छी तरह से ड्राय करके लिए है और आप देख सकते मेरे फेस के ऊपर कितना नैच्रल ग्लोइंग इफेक्ट आया है मेरे नोस के ऊपर जितने मी सारे ब्लैकेट्स देना वो अगर आपको यह वीडियो पसे आते हैं वीडियो को जरूर लाइक किजेगा मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करना बाइ गाइस टेक केर मैं आपको बहुत रही है तो जरूरा आपको जरू हाँ मैं आके करना पसे लिवां ओप Zar 50 को पारा बाइस । दिखा रही हूं कि आपको इसका पता चले तो आप देख सकते हैं जितने में सारे ब्लैकेट्स और वाइटेट्स से बहुत ही अच्छे तरह से रिमो गई है आप इसे डिफिनेटली ट्राइ करना ट्राइ करते हैं तो प्लीज कॉमेंट डाउन करके ज़रूर बताईगा बाई टेक केर